वेलकम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। चैनल पर हो रही इस क्लास में हम जीके का प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे, जिसमें आपके लिए हर सब्जेक्ट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। अगर आप आज पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। टाइमिंग को लेकर मैं आपको एक बार जानकारी दे देता हूँ। पहली क्लास रोज़ सुबह साढ़े छः बजे से होती है। इसके बाद दूसरी क्लास दोपहर में एक बजे से होती है। तीसरी क्लास रात में नौ बजे से होती है। साथ में आपको दस बजे एक तीस क्वेश्चंस का एमसीक्यू प्रैक्टिस सेट पेपर मिलता है, जो कि पाँच मिनट का होता है। आप इसको भी सॉल्व कर सकते हैं एक क्विक रिवीजन की तरह। तो ये सभी चैनल के कंटेंट है जो कि आपको फ्री प्रोवाइड हो रहा है। बस आपको क्लास लेनी है, ज्वाइन होना है, लाइव आना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है, पढ़ना है और सीखना है। वेलकम वेलकम वेलकम, स्वागत है आप सभी का EXAM GK यूट्यूब चैनल पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। जुड़ते जाइए सभी, क्लास स्टार्ट हो गई है, जल्दी जल्दी आते जाइए सभी, जल्दी जल्दी आते जाइए। स्वागत है आप सभी का। Welcome welcome welcome, good morning good morning good morning. नमस्कार नमस्कार जी, नमस्कार नमस्कार जी। सभी आते जाइए, सभी आते जाइए। स्वागत है आप सभी का। Welcome welcome welcome. हाँ जी, क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास। एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए कि हाँ आवाज़ साफ आ रही है, ऑडियो क्लियर है, वीडियो क्लियर है। चलिए ऑडियो क्लियर है, शुरू करते हैं क्लास के लिए। स्टार्ट करें क्लास। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रश्न पर चलते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, कीटों से संबंधित विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? कीटों से संबंधित विज्ञान की, जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? सबसे पहला प्रश्न है, कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? विज्ञान की शाखाओं से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, आपको पता ही है, इस संबंध में जानकारी आपको है ही। तो यहाँ पर सबसे पहला प्रश्न आज आपके सामने है, कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो सकता है। तो कीटों से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को हम एंटोमोलॉजी के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विज्ञान की शाखा से संबंधित प्रश्न एग्जाम में आते हैं, एक दो पाँच सात क्वेश्चंस आते हैं, है ना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, मनुष्य के वातावरण को सुधारने से मनुष्य की नस्ल को सुधारना क्या कहलाता है? मनुष्य के वातावरण को सुधारने से मनुष्य की नस्ल को सुधारना क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? मनुष्य के वातावरण को सुधारने से मनुष्य की नस्ल को सुधारना क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं, इस क्वेश्चन का एकदम आसान सा आंसर है। तो मनुष्य, मनुष्य हम जानते हैं कि जो युवा होते हैं वो यूथ कहलाते हैं, यूथ। और आपको पता है अगर युवा सुधर जाएंगे, युवा सुधर जाएंगे, सुधर जाएंगे मतलब आदतों से लेकर नहीं, उनमें बदलाव किया जाए कि जिससे वो समाज को बेहतर तरीके से अपने आप को रिप्रेजेंट कर सकें, तो यूथ में अगर बदलाव होगा तो मानव जाति अपने आप बदल जाएगी। तो यूथ से हो जाता है यूथेनिक्स। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मनुष्य के वातावरण को सुधारने से उसकी नस्ल का सुधारना क्या कहलाता है? तो उसे हम यूथेनिक्स के नाम से जानते हैं। राइट आंसर हो जाएगा यूथेनिक्स, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? Very well done champions, very well done. Right answer, वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो हम इसे अनुवांशिकी के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसे हम अनुवांशिकी के नाम से जानते हैं। सही उत्तर हो जाएगा। वीडियो को हो सके तो अपने ग्रुप्स में ज़रूर शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे और भी स्टूडेंट दोस्त हमारे साथ क्लास में आ सकें। अपने ग्रुप में अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें क्लास। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर हो जाएगा वंशागति के नियमों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसे हम अनुवांशिकी के नाम से जानते हैं। सही उत्तर हो जाएगा। Very well done champions, very well done. Next question है, मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है?
तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन कॉन्कोलॉजी कहलाता है। Option number B right answer हो जाएगा कॉन्कोलॉजी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सीरीज के अधिकतर क्वेश्चन प्रीवियस क्वेश्चंस हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। अगर आप इनको नहीं बना पा रहे हैं तो याद कर लीजिए, जिससे एग्जाम में अगर आए तो एग्जाम में आप इन्हें बना पाएं। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मोलस्क समुदाय के जंतुओं के कवच का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसे हम कहते हैं कोंकोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? कैंसर, कैंसर से संबंधित रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है? कैंसर से संबंधित रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, वीडियो को शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और शेयर ज़रूर करते चलें। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो कैंसर से संबंधित रोगों का अध्ययन ये कहलाता है ऑन्कोलॉजी। ऑप्शन नंबर ऑन्कोलॉजी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी ऑप्शन राइट आंसर है। जीव विज्ञान की, विज्ञान की, साइंस की वह शाखा जिसमें कैंसर का अध्ययन करते हैं वह है ऑन्कोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा और विशेषज्ञ कहलाता है ऑन्कोलॉजिस्ट, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। घाव का अध्ययन, किसी भी प्रकार का घाव जो होता है वो क्यों हुआ, कैसे हुआ, कैसे ठीक होगा, क्या उसकी स्थिति है, घाव का अध्ययन जो होता है उसे हम किस शाखा के अंतर्गत समझते हैं, सीखते हैं, पढ़ते हैं, जानते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? सही उत्तर क्या है? देखिए विज्ञान की ये शाखाएं जो हैं एग्जाम में पूछी ही जाती हैं। कौन सी शाखा में किसका अध्ययन करते हैं ये आपके लिए हमेशा याद रहना चाहिए, क्योंकि ये कभी बदलता नहीं है। एक बार आपने याद कर लिया तो हमेशा के लिए आप फुर्सत। तो इनको अच्छे से समझ के याद कर लीजिए, क्योंकि ये आज नहीं तो कल आपको एग्जाम में मिलेंगे ही मिलेंगे। घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है? तो घाव का अध्ययन कहलाता है ट्रोमेंटोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? ट्रोमेंटोलॉजी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, घाव का अध्ययन क्या कहलाता है? ट्रोमेंटोलॉजी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, हिस्टोलॉजी जो है यह किससे संबंधित है? हिस्टोलॉजी यह किससे संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? हिस्टोलॉजी जो है यह किससे संबंधित है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए?
हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? सही उत्तर क्या है? Very well done, very well done champions, बहुत अच्छे। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। हिस्टोलॉजी किससे संबंधित है? सही उत्तर क्या है? तो हिस्टोलॉजी जो है यह ऊतक से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा है जिसमें ऊतक से संबंधित अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। हिस्टोलॉजी क्या है? तो हिस्टोलॉजी ऊतक से संबंधित अध्ययन कहलाता है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए ऊतक। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। ऊतक से संबंधित अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। अगला प्रश्न है, ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? ऑर्निथोलॉजी में इनमें से किसका अध्ययन करते हैं? ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? राइट आंसर क्या है? ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? दोस्तों वीडियो को शेयर करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करते जाइए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? चलिए देख लेते हैं। तो ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ऑर्निथोलॉजी जीव विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम पक्षियों का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तितलियों का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तितलियों का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? तितलियों का अध्ययन जीव विज्ञान की कौन सी शाखा के अंतर्गत करते हैं? सही उत्तर क्या है? तितलियों का अध्ययन जीव विज्ञान की कौन सी शाखा के अंतर्गत करते हैं? राइट आंसर क्या है? तितलियों का अध्ययन जीव विज्ञान की कौन सी शाखा के अंतर्गत करते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तितलियों का अध्ययन जीव विज्ञान की कौन सी शाखा के अंतर्गत करते हैं? सही उत्तर क्या है? चलिए देख लेते हैं, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तो तितलियों का अध्ययन जो है यह कहलाता है लेपिडेटेरियोलॉजी। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। तितलियों का अध्ययन कहलाता है लेपिडेटेरियोलॉजी, प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। क्या है? लेपिडेटेरियोलॉजी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। वीडियो को प्लीज शेयर करते चलिए, वीडियो को अपने अपने ग्रुप्स में शेयर करते चलिए। सभी जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर भी करते चलिए।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है, ये रहा आपके सामने अगला क्वेश्चन। आपसे यहाँ पर पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में, कीड़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? कीड़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? कीड़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? कीड़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कीड़ों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो सकता है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कीड़ों का अध्ययन जो है ये कहलाता है एंटोमोलॉजी। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। कीड़ों का अध्ययन एंटोमोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन नंबर बी एंटोमोलॉजी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर क्या है? कीड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी। बहुत अच्छे champions, very good, keep it up, good going. अच्छा क्वेश्चन, अच्छा आंसर, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। कीड़ों का अध्ययन क्या कहलाता है? एंटोमोलॉजी प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? इंपॉर्टेंट है। पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? ये विज्ञान की वो शाखाएं हैं जो एग्जाम में 100% पूछी जाती हैं। एक ना एक क्वेश्चन किसी न किसी शिफ्ट में जरूर मिलेगा आपको, तो अच्छे से याद कर लीजिए। पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत जो है किसका अध्ययन किया जाता है? सही उत्तर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए। पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, वेरी वेल डन। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत जो है हम जीवाश्म का अध्ययन करते हैं। किसका? जीवाश्म। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा जीवाश्म, फॉसिल। राइट आंसर क्या है? पेलियोन्टोलॉजी के अंतर्गत हम जीवाश्म फॉसिल का अध्ययन करते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन। अगर किसी प्रकार का कोई संक्रमण होता है तो हमारी बॉडी उससे लड़ती है और उस संक्रमण को खत्म करती है। तो जीवों का संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है? जीवों का संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है?
जीवों का संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है? जीवों का संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते जाएं। क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं, फ्री क्लास है, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें। जीवों का संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो जीवों का संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन, उनकी इम्यूनिटी सिस्टम का अध्ययन, उनके प्रतिरोध तंत्र का अध्ययन इम्यूनोलॉजी के अंतर्गत होता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है, विज्ञान की ये शाखाएं 100% एग्जाम में आती हैं, आपके किसी ना किसी शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, तो अच्छी तरीके से इनको याद कर लीजिए। नहीं बन रहे हैं तो समझ के रख लीजिए, लिख लीजिए, जैसे भी चाहे इनको कंठस्थ कर लीजिए। तो जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन क्या कहलाता है? इसको हम इम्यूनोलॉजी के अंतर्गत स्टडी करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? अस्थियों का, अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं, फ्री क्लास है, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? अस्थियों का अध्ययन क्या कहलाता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, अस्थियों का अध्ययन कहलाता है ऑस्टियोलॉजी। क्या होगा? ऑस्टियोलॉजी। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अस्थियों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो अस्थियों का अध्ययन कहलाता है ऑस्टियोलॉजी। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए option number osteology right answer है। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको नेक्स्ट क्लास की नोटिफिकेशन मिल सके। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? इंपॉर्टेंट है।
मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, वीडियो को शेयर करते चलिए अपने अपने ग्रुप में। अगर आपका कोई ग्रुप है तो वीडियो को उसमें शेयर ज़रूर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? सही उत्तर क्या हो सकता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, इसका नाम है डर्मेटोलॉजी। क्या हो जाएगा? डर्मेटोलॉजी। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। और जो विशेषज्ञ होता है वो डर्मेटोलॉजिस्ट होता है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? तो इसे हम डर्मेटोलॉजी के अंतर्गत स्टडी करते हैं। भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे की ओर बहने वाले प्रदूषक कचरे को क्या कहा जाता है? भूमिगत जल के प्रवाह के साथ नीचे बहने वाले प्रदूषकों को हम किस नाम से जानते हैं? भूमिगत जल के प्रवाह के साथ में नीचे बहने वाले प्रदूषकों को हम किस नाम से जानते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चैंपियंस वीडियो को शेयर जरूर करें, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? भूमिगत जल के साथ में नीचे की ओर बहने वाले कचरे को हम क्या कहते हैं या प्रदूषक को हम क्या कहते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? भूमिगत बहने वाले जल के साथ जो प्रदूषक बहते हैं उनको हम क्या कहते हैं? तो उनको हम कहते हैं निश्चालक। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर क्या है? निश्चालक कहा जाता है उन्हें। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक क्या कहलाते हैं? भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक क्या कहलाते हैं? राइट आंसर क्या है? भूमिगत जल को प्रदूषित करने वाले, भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक क्या कहलाते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक क्या कहलाते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, अपने दोस्तों को लिंक शेयर जरूर करें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? राइट आंसर प्रश्न का सही उत्तर क्या हो सकता है? भूमिगत जल को दूषित करने वाले अजैविक प्रदूषक क्या कहलाते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए?
चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसे हम कहते हैं क्या? तो ये कहलाते हैं आर्सेनिक। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। इन्हें हम आर्सेनिक कहते हैं जो भूमिगत जल को प्रदूषित करते हैं। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है, पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी काम करती है? पर्यावरण के संरक्षण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी काम करती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी काम करती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी काम करती है? सही उत्तर क्या है प्रश्न का? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी काम करती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? शेयर करते चलिए वीडियो को, जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? पर्यावरण संरक्षण के लिए कौन सी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी काम कर रही है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, यह है ग्रीन पीस, है ना। Option number C right answer हो जाएगा। ग्रीन पीस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाएं, जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही जरूर करते जाएं। राइट आंसर हो जाएगा। पर्यावरण संरक्षण के लिए जो एजेंसी काम कर रही है वह है ग्रीन पीस, प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से इनमें से क्या होगा? उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से इनमें से क्या होगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से इनमें से क्या होगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हम्म, उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से इनमें से क्या होगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से इनमें से क्या होगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। जी हाँ, राइट आंसर क्या हो जाएगा? उर्वरकों के अत्यधिक प्रयोग से इनमें से क्या हो सकता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, वेरी वेल डन। चलिए देख लेते हैं। तो उर्वरकों का अगर आप अत्यधिक प्रयोग करते हैं तो ये सारे काम होंगे जो ऑप्शन में लिखे हैं। आपका जल प्रदूषण होगा, मृदा प्रदूषण होगा, वायु प्रदूषण होगा। Option number all of above प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। उर्वरकों के अगर आप जरूरत से ज़्यादा प्रयोग करते हैं तो ये सभी चीज़ें आपको वहाँ पर देखने को मिलती हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
वायु प्रदूषण के फलस्वरूप लोगों को फुफ्फुस कैंसर से भी अधिक मारने वाला रोग कौन सा है? अगर अत्यधिक वायु प्रदूषण होता है तो इनमें से कौन से रोग से लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स होगी? राइट आंसर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए? इनमें से कौन से रोग से लोगों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होगी? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या है? वायु प्रदूषण के फलस्वरूप फुफ्फुस कैंसर से भी ज़्यादा लोगों को कौन से रोग से सबसे ज़्यादा व्याधि होती है? राइट आंसर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए? वायु प्रदूषण के फलस्वरूप फेफड़ों के भी कैंसर से ज़्यादा खतरनाक कौन सी बीमारी होगी जो लोगों को बहुत ही नुकसान पहुंचाने का काम करेगी? सही उत्तर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो ये होती है वात स्फीति। क्या होती है? वात स्फीति, है ना, अस्थमा आप समझ सकते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। सांस लेने में तकलीफ होती है, ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसके द्वारा जल प्रदूषण को साफ करने में बायोफिल्टर के रूप में पाइला ग्लोबोसा प्रयोग होता है। चलिए बतलाइए, जल प्रदूषण कौन सा होता है जिस प्रदूषण को साफ करने के लिए पाइला ग्लोबोसा एक प्रदूषण को साफ करने के लिए प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? किसके द्वारा साफ, किसके द्वारा प्रदूषण होने पर पाइला ग्लोबोसा को प्रयोग किया जाता है उस प्रदूषण को साफ करने के लिए? राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाइला ग्लोबोसा को प्रयोग किया जाता है इनमें से कौन से प्रदूषण को साफ करने के लिए? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। क्या उत्तर हो जाएगा? पाइलो, पाइला ग्लोबोसा किसके प्रदूषण को साफ करने के लिए प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हाँ जी, पाइला ग्लोबोसा किसके प्रदूषण को, किसके द्वारा फैलाए गए प्रदूषण को साफ करने के लिए प्रयोग होता है? राइट आंसर क्या है? तो जल में कैडमियम का अगर प्रदूषण हो जाता है तो पाइला ग्लोबोसा उस कैडमियम का प्रयोग करके, उस कैडमियम का प्रयोग करके पाइला ग्लो, हाँ, उस कैडमियम को, प्रदूषण को साफ करने के लिए पाइला ग्लोबोसा का प्रयोग किया जाता है। एक प्रकार से आप इसको खरपतवार रूपी घास समझ सकते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। पानी में कैडमियम का प्रदूषण पाइला ग्लोबोसा का प्रयोग करके साफ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य कौन नहीं थे?
संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य इनमें से कौन नहीं थे? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य इनमें से कौन नहीं थे? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य इनमें से कौन नहीं थे? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? जी हाँ, जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते जाएं। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य इनमें से कौन नहीं थे? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य राजेंद्र प्रसाद जी नहीं थे। भारतीय संविधान का निर्माण इनमें से किसने किया था? भारतीय संविधान का निर्माण इनमें से किसने किया था? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? भारतीय संविधान का निर्माण जो है यह किसने किया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हाँ, वीडियो को शेयर करिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन ऑन करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। सही उत्तर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए? वेरी वेल डन जी, very well done, keep it up, good going. तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए, सोचिए समझिए, आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है प्रश्न का? आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है क्वेश्चन में? तो आपसे यहाँ पर पूछा गया है निम्न में से, निम्न में से भारतीय संविधान का निर्माण किसने किया है? तो भारतीय संविधान का निर्माण जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने किया है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने भारतीय संविधान का निर्माण किया है। कांग्रेस ने संविधान निर्माण हेतु संविधान सभा के गठन की मांग 1936 में कौन से अधिवेशन में रखी थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? कांग्रेस ने यह मांग किस अधिवेशन में रखी थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कांग्रेस ने संविधान सभा के गठन की मांग इनमें से किस अधिवेशन में, कहां के अधिवेशन में रखी थी? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? हाँ जी, शेयर करते चलिए वीडियो को अपने अपने ग्रुप में।
सोचिए, समझिए, आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या हो सकता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा 1936 का जो अधिवेशन हुआ था ये हुआ था फैजपुर में। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा फैजपुर अधिवेशन राइट आंसर है। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए, जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करते चलें। अगला क्वेश्चन क्या है? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? राइट आंसर क्या है? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान की प्रस्तावना में कौन से शब्द जोड़े गए थे? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कौन से शब्द जोड़े गए? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा पंथ निरपेक्ष, समाजवादी और अखंडता। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही करते जाएं, जिस जिसके भी गलत हुए हैं सही करते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विशेषता भारतीय संविधान का विशेषता नहीं है? भारतीय संविधान की विशेषता इनमें से कौन सी नहीं है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सी विशेषता जो है यह भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सी विशेषता भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सी विशेषता भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। भारतीय संविधान की विशेषता इनमें से कौन सी नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो अधिक लोचशील होना, लोचशील का मतलब क्या होता है? जब चाहे तब आप नियम बदल सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। भारतीय संविधान की विशेषता अधिक लोचशील होना नहीं है। राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? अधिक लोचशील होना भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। भारत में न्यायपालिका इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगी?
भारत में न्यायपालिका जो है इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगी? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? भारत में न्यायपालिका इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगी? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? भारत में न्यायपालिका इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगी? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत में न्यायपालिका इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करेगी? सही उत्तर क्या है? हाँ जी, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा भारत में न्यायपालिका जो है पूर्ण रूप से स्वतंत्र है अपने लिए। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारत में जो न्यायपालिका है यह पूर्ण रूप से स्वतंत्र है, सही उत्तर हो जाएगा। जिस जिसका भी गलत हुआ है सही कर लीजिए। जो भी चैनल पर पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा तत्व संघीय शासन की विशेषता नहीं है? भारतीय संविधान का कौन सा इनमें से भारतीय संविधान का कौन सा तत्व संघीय शासन की विशेषता नहीं है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? संघीय शासन की विशेषता नहीं है। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संघीय शासन की विशेषता नहीं है। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हाँ जी, संघीय शासन की विशेषता नहीं है। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा एकल नागरिकता होना। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। एकल नागरिकता संघीय शासन की विशेषता नहीं है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है? निम्न में से कौन से तत्व हमारे संविधान को एकात्मक स्वरूप प्रदान करते हैं? इनमें से कौन से तत्व हमारे संविधान को एकात्मक स्वरूप प्रदान करते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन से तत्व हमारे संविधान को एकात्मक स्वरूप प्रदान करते हैं? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने अपने दोस्तों को अपने अपने ग्रुप्स में ज़रूर बताएं। आप सभी जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब ज़रूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? आपसे क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर कि कौन से तत्व हमारे संविधान को एकात्मक रूप प्रदान करते हैं? सही उत्तर क्या हो सकता है?
चलिए देख लेते हैं। तो राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाना बिल्कुल सही है, केंद्र में सरकार के आपातकालीन अधिकार बिल्कुल सही हैं, अवशिष्ट शक्तियां संस्कृत संसद के पास में बिल्कुल सही हैं। उपरोक्त सभी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। Welcome Bihari ji, welcome Bihari ji, welcome. बहुत देर हुई आने में, लेकिन चलो शुक्र है आप आए तो कम से कम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। संसदीय प्रणाली की सरकार में इनमें से वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति का प्रयोग कौन करता है? संसदीय प्रणाली की सरकार में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति का प्रयोग कौन करता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संसदीय कार्य प्रणाली की सरकार में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति का प्रयोग कौन करता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? सोचिए, समझिए, आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करना ना भूलें। सही उत्तर क्या हो सकता है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। वेरी वेल डन जी, very well done, keep it up, good going. Right answer क्या है? संसदीय कार्यप्रणाली की सरकार में वास्तविक कार्यपालिका की शक्ति का प्रयोग कौन करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग करता है। Welcome Bihari ji, welcome. Right answer है मंत्रिमंडल वास्तविक कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग करता है। अगला क्वेश्चन है, संसदीय प्रणाली की सरकार में कार्यपालिका का मुखिया कौन होता है? संसदीय कार्य प्रणाली की सरकार में कार्यपालिका का मुखिया कौन होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संसदीय कार्य प्रणाली की सरकार में मुखिया कौन होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। हाँ जी, राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए सही उत्तर। चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा आपका, ये कार्यपालिका का मुखिया जो है यह नाम मात्र की शक्तियां रखता है। मतलब राष्ट्रपति जी कार्यपालिका के मुखिया होते हैं, लेकिन उनके पास में नाम मात्र की शक्तियां हैं। सारे काम प्रधानमंत्री जी करते हैं, मंत्रिमंडल करता है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर संसदीय शासन प्रणाली की सरकार में कार्यपालिका का जो मुखिया होता है वह नाम मात्र की शक्तियां रखता है। शक्तियां तो उसके पास सारी होती हैं, लेकिन वो बंधा हुआ रहता है, हर शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट है, संसदीय प्रजातंत्र में प्रधानमंत्री अन्य मंत्रियों की तुलना में कैसा होता है?
संसदीय प्रणाली की सरकार में प्रधानमंत्री अन्य मंत्रियों की तुलना में कैसा होता है? सही उत्तर क्या है? वीडियो को शेयर करते चलो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। बिहारी जी मेरी आवाज़ साफ आ रही है? ऑडियो क्लियर है? वीडियो क्लियर है? आवाज़ तेज आ रही है? किसी प्रकार की कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है ना? सब कुछ ओके है? हाँ, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा संसदीय प्रजातंत्र में प्रधानमंत्री अन्य लोगों की अंतर मंत्रियों की तुलना में समान लोगों में प्रथम होता है। ऑप्शन नंबर समान लोगों में प्रथम होता है, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। संसदीय शासन प्रणाली में प्रणाली में मंत्री परिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? मंत्री परिषद जो है यह संसदीय शासन प्रणाली में मंत्री परिषद, संसदीय शासन प्रणाली में मंत्री परिषद उत्तरदायी होती है कैसे? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? संसदीय शासन प्रणाली में मंत्री परिषद, क्या उत्तर हो जाएगा? जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्लास रोज होती है, आप पर डे आ सकते हैं। सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? हम्म, सोचिए समझिए आंसर दीजिए। राइट आंसर क्या है प्रश्न का? बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा संसद के निम्न सदन के प्रति। मंत्रिमंडल कहाँ रहता है? लोकसभा में। और लोकसभा कौन सा सदन है? लोकसभा निम्न सदन है। तो ऑप्शन नंबर सही उत्तर हो जाएगा निम्न सदन के प्रति उत्तरदायी होती है। कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य हुए बिना कितने दिन तक मंत्री रह सकता है? राइट आंसर क्या है? कोई व्यक्ति संसद का सदस्य हुए बिना कितने दिन तक मंत्री रह सकता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कोई व्यक्ति संसद का सदस्य हुए बिना कितने दिन तक मंत्री रह सकता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? सही उत्तर क्या है? कितने दिन तक मंत्री रह सकता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए। हाँ जी, राइट आंसर सोचिए समझिए, आंसर दीजिए। जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए, चलिए देख लेते हैं। तो ये अधिकतम छह माह तक रह सकता है। सही उत्तर क्या हो जाएगा? छह माह प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है छह माह प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने, राष्ट्रपति सामान्यतः किसे प्रधानमंत्री नियुक्त करता है? राष्ट्रपति सामान्यतः किसे प्रधानमंत्री नियुक्त करता है? क्या उत्तर हो जाएगा? राष्ट्रपति सामान्यतः किसे प्रधानमंत्री नियुक्त करता है? क्या उत्तर हो जाएगा? हम्म, सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर बहुत अच्छे जी। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रपति जो है किसे नियुक्त कर सकता है? तो ये नियुक्त कर सकता है संसद के लोकसभा के बहुमत दल के नेता को। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, बहुमत दल का नेता राइट आंसर है। Saloni Kumari, welcome Saloni, welcome Bihari ji. Channel पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मुझे थोड़ा सा एक बार बता दीजिए कि मेरी आवाज़ साफ आ रही है, ऑडियो वीडियो एकदम क्लियर कट है, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है ना, सब कुछ ओके चल रहा है। अगला क्वेश्चन है, क्या पूछा गया है देखते हैं। संघीय सरकार प्रणाली में, संघीय शासन प्रणाली में सरकार इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करती है? संघीय शासन प्रणाली में सरकार इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? संघीय शासन प्रणाली में सरकार इनमें से कौन सा ऑप्शन फॉलो करती है? लाइव क्लास है जीके जीएस की, बार बार पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? सही उत्तर, all is good, thank you thank you thank you. Right answer, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा संघीय शासन प्रणाली में कितने स्तर होते हैं? दो स्तर होते हैं, एक केंद्र में होती है, एक राज्य में होती है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। संघीय शासन प्रणाली में दो स्तर होते हैं, एक केंद्र में होता है और एक राज्य में होता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, राज्य के सदस्य का कार्यकाल, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल जो है यह कितना होता है? राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? राइट आंसर क्या है? राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल जो है यह कितना होता है? राइट आंसर क्या है? वीडियो को शेयर करते चलिए चैंपियंस, वीडियो को शेयर करते चलिए और भी अपने ग्रुप में वीडियो को शेयर करते चलिए। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल जो है यह कितने समय का होता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल आप सभी को पता ही है, ये छह वर्ष का होता है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है छह वर्ष का होता है, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लोकसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? बिहारी जी, लोकसभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? लोकसभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? <clears throat> लोकसभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? लोकसभा के बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये स्पीकर करता है। राइट आंसर है लोकसभा अध्यक्ष स्पीकर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। वीडियो को प्लीज शेयर जरूर करें, अपने अपने ग्रुप्स में जरूर शेयर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लोकसभा द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा द्वारा कितने दिनों में लौटाना अनिवार्य है? लोकसभा के द्वारा पारित धन विधेयक को राज्यसभा के द्वारा कितने दिनों में लौटाना अनिवार्य है, बतलाइए। सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर क्या हो जाएगा? इस धन विधेयक को जो है कितने चौदह दिन के अंदर लौटाना अनिवार्य है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, चौदह दिन के अंदर लौटाना अनिवार्य है, राइट आंसर हो जाएगा। कितने दिन के अंदर? चौदह दिन के अंदर। बिहारी जी सही करो आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग जो है यह किस आधार पर लगाया जाता है? राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? सही उत्तर, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग किस आधार पर लगाया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? राइट आंसर जिस जिसके भी गलत हो रहे हैं सही करते जाइए। हम्म, चलिए देख लेते हैं। तो इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। तो राष्ट्रपति पर महाभियोग संविधान का अतिक्रमण करने पर, संविधान के विरुद्ध जो भी काम है अगर उनमें से राष्ट्रपति के विरुद्ध राष्ट्रपति कोई भी काम करता है तो उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है। वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। उपराष्ट्रपति के विरुद्ध पद से हटाने का प्रस्ताव कहां से प्रारंभ किया जाता है? उपराष्ट्रपति के विरुद्ध पद से हटाने का प्रस्ताव कहां पर किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? मेरी आवाज साफ आ रही है, ऑडियो वीडियो क्लियर है, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है ना? सब कुछ ओके रिपोर्ट? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा उपराष्ट्रपति को हटाने के विरुद्ध कार्यवाही जहां का वो अध्यक्ष रहता है वहां से होती है, तो राज्यसभा प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर राज्यसभा से प्रारंभ होता है उसको हटाने की प्रक्रिया को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, बजट सर्वप्रथम प्रस्तुत कहां पर किया जाता है? सर्वप्रथम बजट जो है यह कहां पर प्रस्तुत किया जाता है? सर्वप्रथम बजट कहां पर प्रस्तुत किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? सर्वप्रथम बजट कहां पर प्रस्तुत किया जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? बजट सर्वप्रथम कहां पर प्रस्तुत किया जाता है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा लोकसभा में। बजट सर्वप्रथम जो है लोकसभा में प्रस्तुत होता है। सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए लोकसभा। अगला क्वेश्चन है, कोई बिल धन विधेयक है या नहीं ये कौन प्रमाणित करता है? कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं यह कौन प्रमाणित करता है? कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं यह कौन प्रमाणित करता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं यह कौन प्रमाणित करता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए?
वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कोई भी बिल धन विधेयक है या नहीं, ये प्रमाणित करती है लोकसभा और लोकसभा का अध्यक्ष। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। लोकसभा का अध्यक्ष यह प्रमाणित करता है कि कोई बिल धन विधेयक है या नहीं है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपके सामने, धन विधेयक को लोकसभा में पेश करने की अनुमति कौन देता है? धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत करने की अनुमति कौन देता है? राइट आंसर क्या है? धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत करने की अनुमति कौन देता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत करने की अनुमति कौन देता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत करने की अनुमति कौन देता है? राइट आंसर क्या है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, ये अनुमति राष्ट्रपति साहब देते हैं। ऑप्शन नंबर राष्ट्रपति जी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, धन विधेयक के मामले में इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? धन विधेयक के मामले में इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा बतलाइए। धन विधेयक के मामले में इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? धन विधेयक के मामले में इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? धन विधेयक के मामले में इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर है धन विधेयक जो है इसके मामले में लोकसभा को अधिक शक्तियां प्राप्त हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर है। धन विधेयक के संबंध में लोकसभा को अधिक शक्तियां प्राप्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सिंधुवासी किसकी उपासना नहीं करते थे? सिंधुवासी जो थे वह किसकी उपासना नहीं करते थे? सिंधुवासी किसकी उपासना नहीं करते थे? राइट आंसर क्या है? सिंधुवासी, हम्म, सुनील गुप्ता जी वेलकम. मेरी क्लास का टाइम रोज सुबह साढ़े छह बजे से है। साढ़े छह बजे सुबह, दोपहर में एक बजे और रात में नौ बजे। तीन क्लासेस होती हैं, एक, दो, तीन। ये तीनों क्लासेस में आप आ सकते हैं। और एक दस से ग्यारह बजे के आसपास, ग्यारह बजे मान लो, ग्यारह बजे एक पाँच मिनट का वीडियो अपलोड करता हूं मैं, छोटा सा, जिसमें 30 एमसीक्यू क्वेश्चंस रहते हैं जीके के। तो ये कुल मिला के आपको दिन भर में चार वीडियो चैनल पर मिल जाया करेंगे। ये सारा कंटेंट एकदम फ्री है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, सारी चीज़ें आपको मिलना शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा सिंधु सिंधु सभ्यता के लोग जो हैं विष्णु की उपासना नहीं करते थे। राइट आंसर है विष्णु की उपासना नहीं करते थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, ऐतरेय ब्राह्मण में कृपण किसे कहा गया है? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में कृपण किसे कहा गया है? राइट आंसर क्या है? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में कृपण किसे कहा गया है? वीडियो को शेयर करते चलो। ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में कृपण किसे कहा गया है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में कृपण किसे कहा गया है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में कृपण कहा गया है पुत्री को। किसको? पुत्री को। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। पुत्री को कृपण कहा गया है ऐतरेय ब्राह्मण ग्रंथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुच्छेद 356 के तहत इमरजेंसी कब लगाई जाती है, कैसे लगाई जाती है, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? अनुच्छेद 356 के तहत इमरजेंसी के बारे में जो ऑप्शन है, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? नहीं, सही उत्तर क्या है प्रश्न का? जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर जरूर करें, अपने अपने ग्रुप में शेयर जरूर करें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो इमरजेंसी लगाई जाती है कहां पर? तो जिस राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो गया हो उस राज्य में इमरजेंसी लगाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार, संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन हुआ है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ है। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर है। गोवा को भारत का अभिन्न अंग कब बनाया गया था?
गोवा को भारत का अभिन्न अंग कब बनाया गया था? राइट आंसर क्या है? गोवा को भारत का अभिन्न अंग कब बनाया गया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? गोवा को भारत का अभिन्न अंग कब <clears throat> बनाया गया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 1961 में। कब? 1961 में गोवा को भारत का अभिन्न अंग बनाया गया था। बहुत बढ़िया बिहारी जी। अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है? अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है? राइट आंसर क्या है? अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा चुकी है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? हाँ जी, सही उत्तर क्या है? जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो अब तक जो है 3 बार आपातकाल की घोषणा हो चुकी है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए 3 बार। नेक्स्ट है, कब और किस संविधान संशोधन में मताधिकार आयु 21 वर्ष से 18 वर्ष कर दी गई? कब और कौन से संविधान के संशोधन में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? कब और किस वर्ष हुए संविधान संशोधन में मताधिकार की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए सभी बताएंगे। हाँ जी, सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? सभी अपने अपने ग्रुप्स में जरूर शेयर करें। राइट आंसर, हम्म, सोचिए समझिए आंसर दीजिए। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 1989 का, 1989 का 61वां संविधान संशोधन, इस समय मताधिकार की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैदिक अनुष्ठानों में जिस खाद्यान्न का प्रयोग करने का विधान है वह कौन सा है? बतलाइए, पूजा पाठ में आप इनमें से कौन से खाद्यान्न का प्रयोग करते हैं?
राइट आंसर क्या हो जाएगा? जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन ऑन करें, वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब जरूर करें। क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए, चलिए बतलाइए। वैदिक अनुष्ठानों में इनमें से कौन से, इनमें से किसका उपयोग किया जाता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो हम सबको पता है वैदिक अनुष्ठानों में चावल का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट है, भारतीय संगीत का जनक इनमें से किसे कहा जाता है? भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? सही उत्तर क्या है? वीडियो को शेयर करते चलिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सही उत्तर क्या है? भारतीय संगीत का जनक किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या है? तो सामवेद प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। भारतीय संगीत का जनक कौन कहलाता है? तो सामवेद प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कितने राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्था प्रवर्तन में है? कितने सदनों में द्विसदनात्मक व्यवस्था है? क्या उत्तर हो जाएगा? राइट आंसर क्या है? कितने सदनों में द्विसदनात्मक, कितने राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्था है भारत के? क्या उत्तर है? भारत के कितने राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्था है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? हम्म, सोचिए, समझिए, आंसर दीजिए। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब जरूर करें। राइट आंसर क्या हो जाएगा? हम्म, तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए भारत के छह राज्यों में द्विसदनात्मक व्यवस्था है। राइट आंसर हो जाएगा। वह नेता जो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे कौन है? वह नेता जो महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे, इनमें से वह कौन है? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? वह राजनेता जो महात्मा गांधी जी के गुरु थे, इनमें से कौन है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए बतलाइए, शेयर करते जाइए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। वह राजनेता कौन है जो महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो महात्मा गांधी जी के राजनीतिक गुरु जो हैं ये हैं Gopal Krishna Gokhale ji. Option number C प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा, गोपाल कृष्ण गोखले जी। चलो दिल्ली का नारा इनमें से किसने दिया था? चलो दिल्ली का नारा किसने दिया था? राइट आंसर क्या है? चलो दिल्ली का नारा इनमें से किसने दिया था? सही उत्तर क्या हो जाएगा? चलो दिल्ली का नारा इनमें से किसने दिया था?
राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? चलो दिल्ली का नारा इनमें से किसने दिया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? वीडियो शेयर करते चलिए। चलो दिल्ली का नारा इनमें से किसने दिया था? सही उत्तर क्या है प्रश्न का? चलिए देख लेते हैं। तो इस प्रश्न के लिए सही उत्तर क्या हो जाएगा? चलो दिल्ली का नारा इनमें से किसने दिया था? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? बहुत अच्छे जी, बहुत अच्छे। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, ये नारा दिया था आजाद हिंद फौज ने। ऑप्शन नंबर ए प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? राइट आंसर क्या है? गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? सही उत्तर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? सही उत्तर क्या है प्रश्न का? गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? सही उत्तर क्या है? चलिए बतलाइए। गदर पार्टी के संस्थापक कौन थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर सही उत्तर है इस प्रश्न के लिए गदर पार्टी के संस्थापक जो हैं ये हैं Lala Hardayal ji. Option number C प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट है, 1977 में निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति कौन थे? 1977 में निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति इनमें से कौन थे? राइट आंसर क्या है? 1977 में निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति इनमें से कौन थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? 1977 में निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति इनमें से कौन थे? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? 1977 में निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति इनमें से कौन थे? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? चलिए देख लेते हैं। तो 1977 में निर्विरोध चुने गए राष्ट्रपति जो हैं ये हैं ऑप्शन नंबर राइट आंसर है नीलम संजीवा रेड्डी जी। ए प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश इनमें से कौन थी? राइट आंसर क्या है? सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश इनमें से कौन थी? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन थी? सही उत्तर क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश फातिमा बीबी जी थी, सही उत्तर है। और आज का आखिरी क्वेश्चन है, राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? राज्य के महाअधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है, क्वेश्चन आज का है। हाँ जी, आज का आखिरी क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्लास आपकी नेक्स्ट टाइम पर होगी। आप सभी को टाइम टेबल पता ही है। जो भी पहली बार आ रहे हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ऑन करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए बतलाइए क्या क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर। हाँ जी, तो आपसे यहाँ पर पूछा गया है राज्य के महा महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है, तो राज्यपाल, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आज की क्लास होती है ओवर। चैनल पर अगर नए हैं आप।